हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel education goal पर। हम आप ही की डिमांड पर आप ही के लिए लेके आए हैं करंट अफेयर के handwritten notes, जो कि आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे, सिर्फ हमारे हमारे चैनल पर ही मिलेंगे आपको। चलो शुरू करते हैं, टाइम ना वेस्ट करते हुए। पहला है, पाँच अक्टूबर को पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया गया। आपको पता होगा कि डॉल्फिन हमारी राष्ट्रीय जलीय जीव है। इससे रिलेटेड मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि किस सरकार ने डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया और और किस नदी में रहने वाली डॉल्फिन्स को। दूसरा है, गुजरात बना गति शक्ति पोर्टल लॉन्च करने वाला पहला राज्य। अगर आप थोड़ा सा डिटेल में चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हो, जिससे कि हम तुम्हारे लिए थोड़ा सा डिटेल और जा सकें। तीसरा है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने भारत के श्रीजेश एंड सविता को साल का best man and women goalkeeper के रूप में चुना। मैं आपसे एक और बात कहना चाहूँगा, इसी में नोट कर लेना कि प्री इसी साल ही नहीं कि प्रीवियस ईयर भी इन्हीं को ही, दोनों को ही चुना गया था। चौथा है, 2022 का साहित्य के लिए नोबेल प्राइज़ लेने वाली एनी एनॉक्स, जो कि फ्रांस की रहने वाली हैं। मैं आपसे इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि प्रीवियस ईयर किसको नोबेल प्राइज़ दिया गया था साहित्य के लिए? आप कमेंट बॉक्स में आंसर दें। नेक्स्ट है, जो गेल के चेयरमैन हैं उनका नाम संदीप कुमार गुप्ता है, जिनका कार्यकाल फरवरी 2026 तक चलेगा। आपको पता होगा कि गेल की फुल फॉर्म क्या होती है, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, gas authority of India limited. अगर कोई बच्चा गेल में जाना चाहता है तो उसे पहले मैं बता दूँ कि गेट का एग्ज़ाम देना होता है, जिसमें क्वालिफाई होने के बाद ही अपीयरिंग कर सकता है कि हाँ जा सकता है उसमें। अगली है, एसबीआई जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने किशोर कुमार पौलुदासु को अपना अपना नया managing director and chief executive officer के तौर पर नियुक्त किया है।
नेक्स्ट है, आसाम बना one nation one ration card की को लागू करने वाला छत्तीसवां state. One nation and one ration card का मतलब होता है कि अगर कोई व्यक्ति यूपी का है, अगर वह बिहार में रहता है तो वो वहाँ पे भी अपने राशन कार्ड से राशन ले सकता है। मोस्टली वैसे सभी राज्यों ने ये लागू कर दिया है, बट छत्तीसवां स्टेट है जो कि आसाम, जिसने one nation and one ration card को लागू किया है। नेक्स्ट है, विश्व बैंक ने भारत की जीडीपी को 8.7 से घटाकर 6.5 कर दिया है। मैं आपको बता दूँ कि प्रीवियस ईयर जब उन्होंने बोला था कि 8.7 से घटकर अप्रैल में बोला था इन्होंने कि 8.7 से घटकर 8 हो जाएगी, बट फिर 2022 और 23 में जाके उन्होंने जून में बोला था कि नहीं 7.5 हो जाएगी, बट ये तीसरी बार है जो कि उन्होंने दोबारा से बोला है कि 6.5 ही रहेगी, मतलब 6.5 कर दिया है उनका अनुमान, जीडीपी का अनुमान 6.5 कर दिया है। नेक्स्ट है, क्रिकेट के इतिहास में पहली बार डबल टी ट्वेंटी में डबल सेंचुरी मारने वाले क्रिकेटर जो कि 140 केजी के हैं, फिर भी उन्होंने डबल सेंचुरी मार दी। उनका नाम है रकीम कॉर्नवॉल, जो कि टी ट्वेंटी वो जो हो रहा था वो अमेरिका में हो रहा था, अमेरिकन टी ट्वेंटी। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस की पांचवी बैठक 17 से 20 अक्टूबर तक चलेगी, जो कि न्यू दिल्ली में होगी। नेक्स्ट है, नासा का स्क्रू फाइव मिशन स्पेस एक्स ने किया लॉन्च। नेक्स्ट है, स्मृति मेला का आयोजन Khadi and village industries commission द्वारा न्यू दिल्ली में किया जा रहा। नेक्स्ट है, समग्र ग्राम्य उन्नयन योजना, जो कि आसाम सरकार की है। इसका उद्देश्य है कि 17 से 22 तक की अवधि के भीतर हमारे किसानों की आय को दुगना करना, जिससे किसानों की आर्थिक स्थिति बदले। ये वैसे बहुत ही महत्वपूर्ण भी है किसानों की आय जिससे दुगनी होगी तो वो बहुत ही अच्छा फसल को भी महत्वपूर्ण बना, हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण की बात है कि सरकार ने ये योजना शुरू की जिससे कि किसानों की आय दुगनी हो।
नेक्स्ट है रुपे क्रेडिट कार्ड 2000 के लेन देन पर भी अब कोई नहीं लेगा शुल्क। मैंने थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन पूछा था कि लास्ट ईयर नोबेल प्राइज़ साहित्य के लिए किसको दिया गया था। मैं आपको बता दूँ कि ब्रिटिश के अब्दुल रजक गुरना को दिया गया था। नेक्स्ट है power and new renewable energy minister R K Singh presides over the assembly. इसका मतलब है सभा की अध्यक्षता करेंगे। नेक्स्ट है हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने जम्मू एंड कश्मीर की पहाड़ी समुदाय को एसटी यानी शेड्यूल्ड ट्राइब्स का दर्जा देने की घोषणा की। नेक्स्ट है कप्तान इब्राहिम त्राओरे को बुर्किना फासो का आधिकारिक राष्ट्रपति नियुक्त किया। नेक्स्ट है आसाम सरकार ने इकोनॉमिकली वीक चिल्ड्रंस के लिए विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स को चलाया, जिससे बच्चों के लिए इकोनॉमिकली सपोर्ट मिल सके। इंडियन अमेरिकन विवेक लाल को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। इंडियन अमेरिकन का मतलब होता है, हैं तो वो इंडिया के बट अमेरिका की नागरिकता ले ली, उसी को बोलते हैं इंडियन अमेरिकन। नेक्स्ट है विश्व कपास दिवस सात अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है 2022 का ईरानी कप इंडिया ने सौराष्ट्र को हराकर जीता। नेक्स्ट है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी द्वारा न्यू एम्स का किया गया उद्घाटन, जो कि बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के कोठीपुरा शहर में स्थित है, जिसके निर्माण के लिए दो सौ सैंतालीस एकड़ एरिया जो कि चौदह सौ इकहत्तर करोड़ में बनकर साढ़े सात सौ बेडों के साथ तैयार हुआ।
नेक्स्ट है गवर्नमेंट हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज, जो कि बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के बांदला शहर में स्थित है। इसका भी इसका भी उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी द्वारा कराया गया, जो कि 140 करोड़ रुपए में बनकर तैयार होगी। नेक्स्ट है इसी के साथ मेडिकल डिवाइस पार्क, जो कि नालागढ़ में बनाया जाएगा। इसका भी उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी द्वारा कराया गया, जो कि साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए में बनकर तैयार होगा। पिंजौर को नालागढ़ से जोड़ने वाला फोर लेन रोड, इसी प्रोजेक्ट का नाम है भारत माला प्रोजेक्ट, जो कि सोलह सौ बानवे करोड़ रुपए में बनकर तैयार होगा। इसका भी उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी द्वारा कराया गया। नेक्स्ट है आसाम सरकार द्वारा अरुणोदय स्कीम। इसके तहत महिलाओं को सशक्त बनाने और आर्थिक रूप से कमज़ोर परिवारों को फाइनेंशियल सपोर्ट देने के लिए एक नई योजना है। इसके तहत 19 लाख परिवारों को हर महीने एक एक हज़ार रुपये दिए जाया करेंगे। मैं आपके लिए कुछ क्वेश्चंस भी लेके आया हूँ, आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। पहला क्वेश्चन है, 30 जून 2022 को किसने महाराष्ट्र के 20वें मुख्यमंत्री पद की शपथ ली? मैं आशा करता हूँ कि आप आंसर्स कमेंट बॉक्स में देंगे। दूसरा क्वेश्चन है, सितंबर अक्टूबर 2022 में आयोजित होने वाले 36वें राष्ट्रीय खेल की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? मैं आपके लिए थोड़ा सा पाँच सेकंड का समय देता हूँ, जिससे कि आप टाइप करके मुझे बता दें। चलो मैं ही बता देता हूँ। पहले क्वेश्चन का आंसर है एकनाथ शिंदे और सेकंड वाले का आंसर है गुजरात, जो कि भूपेंद्र कुमार वहाँ के सीएम हैं, उनके द्वारा ये मेज़बानी करवाई जाएगी। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था भूपेंद्र भाई पटेल का नाम, जो कि गुजरात के सीएम हैं, उन्हीं के द्वारा ये आयोजित किया जाएगा, जो कि मेज गुजरात के हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच अक्टूबर 2022 को किसे एफ आई एच वर्ष 2021-22 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर चुना है? ऑप्शन है पे डेविड हर्ट, ऑप्शन बी है विसेंट बनास, ऑप्शन सी है P R Sreejesh, option D है मांदी। मैं आपके लिए पाँच सेकंड का टाइम देता हूँ, आप कमेंट बॉक्स में आंसर दें। चलो मैं ही बता देता हूँ, पी आर श्रीजेश।
है आपका।
अगर आपसे कोई सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर के कुछ पूछता है तो पी आर श्रीजेश, एंड महिला के पूछता है तो Savita Punia. Thank you class, आपका हमारे साथ लास्ट तक जुड़ने के लिए। मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दिखा रहा हूँ आपकी स्क्रीन पर, उनका आंसर्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे देना। दिख रहा होगा आपको, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो आप। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण I F S C A द्वारा गठित सतत वित्त पर विशेषज्ञ समिति ने अपनी अंतिम रिपोर्ट सौंप दी है। समिति के अध्यक्ष कौन है? Constitute by International Financial Services Centres Authority submitted its final reports. Who is the chairman of the committee? आप आंसर कमेंट, कमेंट बॉक्स में दे, दे, दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, United Nations Conference on Trade and Development U N C A sorry C T A D expects India's economy to grow 5.7% in 2022 and dash in 2023। Option आपको दिख रहे होंगे। वन पॉइंट पहला ऑप्शन है 4.2%, दूसरा ऑप्शन है four point four point four percent, तीसरा ऑप्शन है 4.7%, चौथा क्वेश्चन ऑप्शन है 4.8%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के दूसरे राष्ट्रीय मॉडल वैदिक स्कूल का उद्घाटन कहाँ हुआ है? Option A Puri, option B Varanasi, option C Ayodhya, option D इनमें से कोई नहीं। आप कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। आपका पाँच सेकंड के लिए वेट करते हैं।
टाइम हुआ समाप्त। ऑप्शन ए है Puri. Next question, next question है 2029 एशिया शीतकालीन खेलों की मेजबानी कौन करेगा? ऑप्शन ए है Saudi Arab, option B Australia, C दक्षिण अफ्रीका, डी इनमें से कोई नहीं। उससे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 2022 देवेंद्र लाल मेमोरियल मेडल प्राप्त किया? ऑप्शन ए है M R Varela Varela, option B Roxy Coll, C Ann Verentox, D इनमें से कोई नहीं। आखिरी क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी शरणार्थी पुरस्कार किसने जीता है? ऑप्शन ए है एम और M R Varela, option B है एंजेला मर्केल, सी है एन वेरेंटॉक्स, डी है इनमें से कोई नहीं। Thank you class, last तक जुड़ने के लिए।